हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Nitya Classes में। और जैसा कि हमने प्रीवियस वीडियो LT Grade के लिए, अ, डाले थे, आपका बहुत प्यार और बहुत सपोर्ट हमें मिला है, जिसके बिहाफ पर काफ़ी इंक्वायरीज हमारे पास आई कि सिलेबस से रिलेटेड कुछ बातें की जाएं या सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या-क्या रहेगा। तो उस बिहाफ पर हमने इस वीडियो को बनाया है दोस्तों। होप सो ये वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा और अगर ये आपको पसंद आता है तो प्लीज़ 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 इसको लाइक करें, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। और शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों जैसा कि हमने माना, हमें पता लगा कि Computer एक विषय है जिसके बारे में बहुत सारी बातें पहले चल रही थी कि Computer में जो, अ, शिक्षक भर्ती होनी है LT Grade में यूपीएससी के थ्रू, कि उस भर्ती के अकॉर्डिंग पहले उसमें B.Ed नहीं हुआ करता था, ऐसा सुनने में आता था। लेकिन दोस्तों ये सबका भ्रम हुआ और इस बार जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अब जो नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग आया है, उसमें Computer भर्ती में जो शिक्षक भर्ती होंगे मेल या फीमेल, उनमें आप याद रखिएगा आप B.Ed होने अति आवश्यक हैं, यानी आपको B.Ed की डिग्री आपके पास होनी चाहिए। दोस्तों अगर B.Ed आपके पास नहीं है तो आप Apply नहीं कर सकते। B.Ed के साथ एक जो विशेष बात मैं आपको बताने वाला हूँ वो बात यह है कि B.Ed को आपके पास होनी ही चाहिए। साथ में एक बात और कि अगर आप B.Ed में जाते हैं तो आपके पास बीसीए और जो एमसीए के काफ़ी समस्याएं बच्चों के सामने आई हैं, कैंडिडेट्स के सामने आई हैं। कुछ बीसीए हैं, कुछ एमसीए हैं, कुछ बीटेक है, कुछ बीई हैं, कुछ एमटेक हैं। तो सबके मन में ये सवाल उठता है क्या हम Apply कर सकते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया अभी कि इस बात के लिए यूपीएससी, अ, के जो हेल्पलाइन नंबर हैं हमने उसको कॉल किया और कॉल करने पर हमें पता चला कि जो Computer Teacher के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो दो-, दोस्तों ग्रेजुएशन में आपका होना चाहिए बी Computer, यानी ग्रेजुएशन में आपका या तो बीसीए हो, बीसीए आप Apply करा सकते हैं, बीसीए वाले Apply कर सकते हैं, साथ में प्लस बीटेक वाले हों वो Apply कर सकते हैं, बीटेक भी Apply कर सकता है, और बीएससी जो है बीटेक भी Apply कर सकता है, बीएससी वाले भी Apply कर सकते हैं जो Computer साइंस से बीएससी हैं, बीएससी Computer साइंस से जो जिन्होंने किया है वो Apply कर सकते हैं। साथ में आपने, अ, बीई किया है वो भी Apply कर सकते हैं। आप एम टेक हैं और आपने ग्रेजुएशन लेवल पर कोई भी सब्जेक्ट नहीं चूज किया है Computer का तो आप Apply नहीं कर सकते। आप एमसीए होने के बावजूद भी आप Apply नहीं कर सकते। ऐसे बहुत सारे मेरे मित्र हैं जो MCA प्लस B.Ed हैं, लेकिन उनको इस परीक्षा में बैठने से वंचित रखा गया है। इस बिहाफ पर मैं आपसे एक रिक्वेस्ट भी करूंगा, जो लोग मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर वो एमसीए है उनके साथ बीसीए नहीं है या एमसीए के साथ उनके बीटेक हैं और एमटेक हैं, बीटेक के साथ उन्होंने B.Ed भी किया हुआ है, अगर वो चाहते हैं कि इस पर Apply किया जाए तो आप यूपीएससी में एक सब्सक्रिप्शन लिंक दिया गया है, वहाँ पर एक इंक्वायरी का हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, आप उस पर कॉल करें, उस पर फ़ोन करें, आप उस पर ईमेल करें कि जिससे कि ये Computer विषय जो जैसे केवीएस में आता है, केवीएस में Computer विषय नहीं होता है। आप नवोदय विद्यालय में Apply करते हैं, वहाँ पर भी Computer के में जो सब्जेक्ट होते हैं उसमें B.Ed नहीं मांगा जाता है, सिर्फ यहाँ पर B.Ed मांगा गया है, तो आप उस पर करें। इसके लिए कल सुन मैंने आ, सुना भी था कि इसके लिए धरना भी दिया गया है लखनऊ में कल कि आप इस B.Ed को रिमूव करें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट इस फॉर्म को फिल करके अपनी अपॉर्चुनिटी को ले पाएँ। लेकिन दोस्तों, इसके बावजूद आप जब Apply करते हैं तो Computer का जैसा विषय सब जानते हैं कि इतना आसान नहीं होता कि Computer में नौकरी पाना। आप सभी जानते हैं कि Computer एक बहुत बड़ा विषय है और इसके अंदर जो विषय में कुछ चीज़ें आई हैं उन पर हम डिस्कस करेंगे कि Computer विषय में कौन-कौन सी सिलेबस हैं, किन-किन बुक्स को पढ़ा जाए जिससे कि हम Computer को आसानी से क्रैक कर पाएँ। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता था कि जो पेपर होना है वो दो फॉर्मेट में होना है। पार्ट वन जिसके अंदर 30 क्वेश्चन आपको पता है जीएस से आएंगे और बाकी जो 120 क्वेश्चन है वो Computer से आएंगे। तो जीएस तो कॉमन पेपर आप आराम से कर लेंगे, उसके क्वेश्चन इंपॉर्टेंट मैं आपको देता रहूँगा, समय समय पर मैं सब्जेक्ट्स के रिलेटेड वीडियो डालता रहूँगा, आप उसको देखते रहिएगा, आपकी बहुत हेल्प हो जाएगी। और बात हम करते हैं Computer के सिलेबस की। तो दोस्तों, Computer का सिलेबस अपने आप में इतना विशाल है कि शायद आपको घबराहट हो जाए सिलेबस को देखकर, क्योंकि पूरा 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 सिस्टम इसमें रख दिया गया है और पता है कि कितना करना है, इस बारे में भी जानकारी हमें है। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं सिलेबस के बारे में जानकारी कि क्या सिलेबस आपके लिए है। तो सिलेबस के बारे में बात करते हैं और सिलेबस जैसा कि मैं दिखाना आपको देख पा रहे हैं यहाँ पर कि सिलेबस में आपको सबसे पहले अगर मैं बात करूँ सिलेबस की, तो सिलेबस में दोस्तों digital circuits and digital logic and discrete mathematic structure पहला पार्ट। इस पेपर को, टोटल पेपर को मैं तेरह पार्ट में दोस्तों बांट रहा हूँ, क्योंकि तेरह पार्ट यानी तेरह डिफरेंट डिफरेंट बुक्स आपको स्टडी करने होंगे, तब जाकर ये नौकरी आप प्राप्त कर पाएंगे। तो पहला जो इसका पोर्शन है वो है digital logic and discrete mathematics structure. आप इसमें देखिएगा, इसके अंदर आपने बीसीए में पढ़ा होगा बूलियन फंक्शन है, ये बूलियन फंक्शन आप इसमें नंबर सिस्टम सारा है। इसके अंदर आप जो है बूलियन फंक्शन के साथ साथ आप यहाँ पर दिया हुआ है कि आप लॉजिक गेट्स हैं, सिंप्लीफिकेशन है, बूलियन फंक्शन है, कॉम्बिनेशन है, सर्किट है, sequential circuits and memory circuits, ये बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर दी हुई हैं जो बहुत ईजी हैं दोस्तों। इसमें मैं आपको बताता चलूँगा कि ईजी और टफ में क्या है कि ये वाली यूनिट जो है आपकी ईजी यूनिट है, आप इसको आसानी से कर पाएंगे क्योंकि इसमें कोई भी चीज़ ज़्यादा बड़ी नहीं है। तो पहला जो मैंने यूनिट बनाया है आप इसको आसानी से कर पाएंगे। बात दूसरी की बात करते हैं दोस्तों, दूसरी यूनिट में Computer ऑर्गेनाइजेशन एंड आर्किटेक्चर है, जिसको सीएसए भी बोला जाता है, बी में जो बच्चे पढ़ते हैं। इसके अंदर टफेस्ट ये रहेगा कि इसमें सारी की सारी आर्किटेक्चर ऑफ Computer दिया है, जिसके अंदर stored program concept, component of system, machine instruction, OP codes, operands, instruction cycle, general purpose registers, memory, input output, common processor, multi, multi core architecture, multipurpose and multi computer इसके अंदर आएगा, जिसको आप आसानी से कवर अप करने में थोड़ा सा दिक्कत होगा क्योंकि यह विषय बीसी और एमसीए में भी बच्चे इसको टफ समझते हैं। तो बात करते हैं नेक्स्ट जो हमने तीसरा वाला पार्ट इसका रखा है, इसके बारे में बात करेंगे। जो तीसरी यूनिट है दोस्तों उसका नाम है डेटा स्ट्रक्चर। ये डेटा स्ट्रक्चर वैसे देखा जाए तो अगर मैं एमसीए की और बीसीए की बात करूँ सबसे ज़्यादा बैक इसी में लगती हैं। तो डेटा स्ट्रक्चर एंड एल्गोरिथम इसको पढ़ना है तो आप इसके लिए बहुत, मैं आपको बुक भी बताता चलूँगा, सॉरी मैं आपको बुक नहीं बता पा रहा हूँ। पहली जो बुक है सिंपल, आप कोई सी भी राइटर की फंडामेंटल की बुक ले लीजिएगा, उससे आपका काम चल जाएगा। सी एस ए मॉरिस मैनो बहुत अच्छी बुक है। डेटा स्ट्रक्चर की मैं बात करूँ, अगर आप इंडियन राइटर्स की बात करते हैं तो ई बाला गोस्वामी की बुक है, आप उसको पढ़, जो बीसीए में जो आपके पास बुक्स अवेलेबल रही हैं, बाकी इसके छोटे मोटे नोट्स जो होंगे इंपॉर्टेंट टास्क वो मैं आपको सेंड भी करता रहूँगा। तो यहाँ पर आप जा करके इसके बारे में आप इसको पढ़ सकते हैं। इसके अंदर linear non linear data structure क्या होता है, complexity, growth function, binomial heap, Fibonacci heap algorithm, sorting, searching, Dijkstra, ये सब ग्राफ थ्योरी का पार्ट भी इसके अंदर आ जाता है। तो इसके बाद की बात करेंगे तो आप यूनिट थर्ड में हम बात करें, फोर्थ की हम बात करें तो देखिए बहुत बड़ी यूनिट है थर्ड सेकंड। तो फोर्थ की बात करें प्रॉब्लम सॉल्विंग थ्रू सी।
प्रोग्रामिंग। तो सी प्रोग्रामिंग के कंसेप्ट बहुत आसान होते हैं, इस यूनिट में आप देखिएगा तो जो प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक्स हैं, इसमें बेसिक कंसेप्ट्स हैं, इंट्रोडक्शन है, सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज और सी प्रोग्रामिंग के ऊपर सारी कंसेप्ट्स हैं। तो इसकी वीडियोज़ मैं आपको दूंगा, आप बने रहिए मेरे साथ। और Computer को तो आप पास कर ही लेंगे, बस थोड़ा सा आपको पेशेंस की ज़रूरत है, थोड़ी मेहनत की आवश्यकता है, तो ये आसानी से क्वालिफाइड हो जाएगा। बड़ा सिलेबस है, पता है हमें, मेहनत ज़्यादा है, लेकिन दोस्तों मेहनत करेंगे तभी सफलता आपको प्राप्त होगी। तो नेक्स्ट है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड टेक्निक, जिसमें आप ऊप्स जिसको बोलते हैं, इसके अंदर फंडामेंटल और जो भी है जितने भी कंसेप्ट्स हैं, पॉलीमॉर्फिज्म, एनकैप्सुलेशन और डेटा एब्स्ट्रैक्शन क्लास, ये सब इसके अंदर आएगा। इसी के साथ साथ इसमें structured analysis and structured design S N S D, और इसमें O D B C, J D B C, Java, Swing, ये सब इसके अंदर है। यानी जितनी भी ऊप्स वाली लैंग्वेज हैं, सी प्लस प्लस, जावा, ये सब आपको इसमें पढ़नी होंगी। तो दोस्तों अपने आप में एक यूनिट बहुत सारी बुक्स को लिए हुए है। इसके लिए आप ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के लिए आप, अ, पढ़ सकते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम की अगर मैं बात करूं तो डेफिनेशन ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पर लिखा है कि ऑपरेटिंग सिस्टम में क्या है, देख पा रहे हैं आप जैसे कि ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसके अंदर definition, design, goals, evolution, structure of functions of operating system, purpose management, memory management, ये सब इसके अंदर दिया हुआ है। और विंडोज़ प्रोग्रामिंग के बारे में भी इसमें बताया गया है। तो ये सिलेबस है, थोड़ा सा आप इसको देखते चलें। सॉरी, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, इसकी बात, बात करें तो डी बी एम एस एक ऐसा विषय है जिसके अंदर आप डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम पढ़ते हैं पूरा का पूरा डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है। इसके अलावा Computer नेटवर्क्स में टी सी पी आई पी, ये बहुत इंपॉर्टेंट, जो इसमें इंपॉर्टेंट टास्क दोस्तों है, मैं उस पर टिक कर देता हूँ, आप देखते रहिए। जैसे प्रोटोकॉल्स हैं, T C P I P protocol, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, ओ एस आई मॉडल और ऐसे रेफरेंस, जितनी भी सेवन लेयर्स हैं आप उनका वर्क याद कर लीजिएगा। डेटा लिंक लेयर, सारी लेयर नीचे भी दी हुई हैं, इन लेयर्स में क्या-क्या होता है आप उसको भी पढ़ सकते हैं। तो ये लेयर पे काम होगा, तो ये लेयर आप नेटवर्क में जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं सारे आप इसमें जितने भी डिवाइसेस हैं, स्विच हैं, हब हैं, इन सब के बारे में आप जानकारी दोस्तों ले लीजिएगा, क्योंकि ये आपके लिए फ़ायदा है रहेगा। उसके बाद सारी लेयर सेवन के सेवन लेयर्स के बारे में, तो नेटवर्क से काफ़ी पेपर आता है और दो विषय ऐसे हैं, डेटाबेस मैनेजमेंट और नेटवर्क, ये इनमें सबसे ज़्यादा लगता है। और एक इंटरनेट सब्जेक्ट और साइबर क्राइम, ये चार बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे, मैं बताऊंगा आपको। तो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में आप देखिएगा, यहाँ पर definition and software engineering, development, life cycle model, C M requirement analysis, जितने भी हैं, और इसमें टेस्टिंग, कितने तरह की टेस्टिंग होती है, वो सब इसमें आपको पढ़ना होगा। नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट में यहाँ देखें तो इंटरनेट बहुत वाइड सब्जेक्ट है इंटरनेट।
तो इंटरनेट पे भी काम आप करेंगे, internet technology, web design and web technology, इसके अंदर जितने भी इंटरनेट टेक्नोलॉजी और प्रोटोकॉल्स हैं वो आपको पढ़ने होंगे। Service, internet, electronic mail, mail के बारे में क्या होता है, इंटरनेट की टर्म्स क्या होती हैं, क्या, अ, वेब ब्राउजिंग होता है, क्या वेब पब्लिशिंग होता है, एच टी एम एल बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको बोलते हैं हम, काफ़ी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट एच टी एम एल है, जिसके लिए आपको इसको पढ़ना होगा। आगे की बात करें तो वेब टेक्नोलॉजी में आप वेब प्रोजेक्ट है, वेब पेज डिजाइन है, स्क्रिप्टिंग, सर्वर साइड प्रोग्रामिंग। इसके बाद देखिए सिस्टम एनालिसिस डिजाइन, ये है सैड, जिसको बोलते हैं सैड, यानी ये विषय, अ, अधिकतर देखा जाए तो इस विषय में, अ, इस सब्जेक्ट में आप मान के चलें कि, अ, थ्योरेटिकल सब्जेक्ट है, इसमें I A M S, information management system, testing, security aspects क्या होते हैं, डेटा मॉडलिंग क्या होता है, इसके बारे में डिटेल जानकारी इसमें दी जा, दी गई है। इसके अलावा मैं नेक्स्ट विषय की बात करूं तो information security and cyber security और साइबर लॉ, ये बहुत अच्छा विषय है क्योंकि इसके अंदर बहुत कुछ अटैक्स हैं, थ्रेट्स हैं, कितने तरह के वायरसेस हैं, क्या कैश, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड की क्या इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट सिस्टम्स हैं, <clears throat> क्या क्रिप्टोग्राफी सिस्टम है, ये सब इसके अंदर आपको मिलेगा। तो क्रिप्टोग्राफी के बारे में मैं एक वीडियो आपको बहुत जल्द देने वाला हूँ, क्योंकि क्रिप्टोग्राफी एक ऐसा विषय है जिसके अंदर आपको बहुत कुछ मिलेगा और बहुत ज़्यादा सिलेबस में इसमें आएगा भी। तो इसमें क्या इश्यूज़ हैं, क्या प्राइवेसी है, क्या कॉपीराइट होते हैं, क्या, अ, इमेज प्रो, प्रो, अ, आप सेव करते हैं या क्या आप इमेज की <clears throat> टेस्टिंग है और क्या उसकी इंटीग्रिटी है, सब। उसके बाद थर्टीन यूनिट है जो है, इसका नाम है Computer ग्राफिक्स। इस Computer ग्राफिक्स के अंदर सारे ग्राफिक्स जितने भी आपने पढ़े हैं, स्क्रीन के बारे में, raster random screen, video controller, line grid generation algorithm, D D algorithm, Branson man, ये सारी एल्गोरिथम इसमें आपको आएंगे दोस्तों। तो देखिए कितना बड़ा सिलेबस है, मेरे हिसाब से Computer का सिलेबस सबसे ज़्यादा बड़ा है। तो अगर आप हमारे साथ बने रहिए और आप चाहते हैं इसकी वीडियोस तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें। अगर ये सिलेबस किसी को पीडीएफ फॉर्मेट में चाहिए, क्योंकि अभी तक जितनी साइट पर हम सब लोग Computer पढ़ते हैं, हम सभी Computer को इंग्लिश में पढ़ते हैं और सारा अंग्रेजी भाषा में वो Computer होता है, लेकिन यहाँ पर क्या है जो सिलेबस हमें दिया हुआ है वो हिंदी है, इसलिए मैंने इसको हिंदी से इंग्लिश में कन्वर्ट पूरा किया है हमारी टीम ने। तो मैं धन्यवाद दूंगा अपनी टीम का भी जिसने सिलेबस को तैयार किया और आप लोगों को तो पहुँचाया। तो दोस्तों होप सो ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। फिर भी आप कोई बुक पूछना चाहते हैं, कुछ कमेंट करना चाहते हैं, तो प्लीज़ आप अपना व्यू, अपने कमेंट्स हमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दीजिए। मैं आपका बहुत आभारी रहूँगा और मोटिवेट रहूँगा। और किस सब्जेक्ट पर अपना वीडियो आप बनवाना चाहते हैं, कोई सब्जेक्ट आपका क्लियर नहीं है तो प्लीज़ आप हमको लिखें, हमारा इंस्टीट्यूट, हमारी टीम आपको वो चीज़ प्रोवाइड कराएगी। तो <clears throat> होप सो ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और अभी तक अगर आप भूल गए हैं सब्सक्राइब करना वीडियो को देखते हुए, तो प्लीज़ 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 सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और अपने फ्रेंड्स तक इस वीडियो को पहुंचाएं, जिससे कि सबकी मदद होती रहे। और again thanks for watching our channel Nitya Classes, we will assist you. Thank you, धन्यवाद।